हेलो ट्रेडर, मैं आपको कल के लिए कुछ स्टॉक बताने वाला हूँ जिसमें आप ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्टॉक हम हिंडाल्को के चार्ट को ओपन करते हैं। तो ट्रेडर्स, हम हिंडाल्को के चार्ट पे आ चुके हैं। इसमें हमें सेलिंग पॉइंट बनता दिख रहा है। अगर आप ये कैंडल इसके नीचे से खुलता है तो आप इसमें सेलिंग कर सकते हैं 474 पर, और इसका फर्स्ट टारगेट होगा 470 और सेकंड टारगेट होगा 464। अगर इसमें स्टॉप लॉस 479 का रखते हैं, अगर इसमें उसका कैंडल ऊपर उठता है तो इसका बाइंग लेवल होगा 483 और टारगेट होगा 488 और सेकंड टारगेट होगा 492 और स्टॉप लॉस रखेंगे हम 471 के पास। अगर ट्रेडर आप में 80% भी एक्यूरेसी मैच करता है तो आप फर्स्ट टारगेट पे ही अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स, अब चलते हैं नेक्स्ट चार्ट पे। तो नेक्स्ट चार्ट पे आ चुके हैं यूपीएल। अगर इस पे आपको यहाँ से कैंडल ऊपर बनता हुआ दिखता है तो आप यहाँ बाइंग कर सकते हैं 766 पे। इसमें फर्स्ट टारगेट होगा 770 और सेकंड टारगेट होगा 772। इसमें स्टॉप लॉस 762 रहेगा। और अगर इसमें कैंडल अगर नीचे गिरता है तो आप इसमें सेलिंग कर सकते हैं 760 और फर्स्ट टारगेट होगा 756 और सेकंड टारगेट होगा 754। इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 764 का। तो चलिए आप नेक्स्ट ट्रेड पे चलते हैं। तो ट्रेडर ये ग्लैनमार्क, इसमें भी अच्छा खासा, तो ट्रेडर ये नेक्स्ट ग्लैनमार्क है, इसमें भी अच्छा खासा कैंडल बनता दिख रहा है। इसमें भी आप बाइंग कर सकते हैं। इसमें बाइंग करना है 475 पे और फर्स्ट टारगेट होगा 477 और सेकंड टारगेट होगा 479। इसमें स्टॉप लॉस 472 का होगा। अगर ये अगर कैंडल नीचे आता है तो इसमें सेलिंग होगा 467 का और टारगेट होगा फर्स्ट 464 और सेकंड टारगेट 462 का। इसमें स्टॉप लॉस 470 रहेगा। तो अब चलते हैं नेक्स्ट ट्रेड पे। नेक्स्ट ट्रेड है विप्रो। इसमें भी अच्छा खासा कैंडल बनता दिख रहा है। इसमें अगर बाइंग लेवल कल का रहेगा 475, अगर ये जाता है तो वहाँ पर आप खरीद सकते हैं और फर्स्ट टारगेट होगा 580 का और सेकंड टारगेट होगा 585 का और इसका स्टॉप लॉस 570 का रहेगा। और अगर ये कैंडल नीचे जाता है, इसमें सेलिंग करना है तो 568 पे सेलिंग करना है और टारगेट होगा 564 और सेकंड टारगेट होगा 558 और इसका स्टॉप लॉस होगा 572। अगर आप में 80% भी टारगेट मैच करता है तो आपको प्रॉफिटल बुक लगना है, इससे आप सेफ ट्रेडर कहलाएंगे। अगर आपको रिस्क लेना है तो आप हमारे सेकंड टारगेट पे भी जा सकते हैं। तो ट्रेडर अब चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक पे। तो ट्रेडर ये नेक्स्ट गेल का स्टॉक है, आप इसमें भी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। ये लो बजट का है और इसमें बाइंग लेवल रहेगा 142 और फर्स्ट टारगेट रहेगा 143 और सेकंड टारगेट रहेगा 144। इसमें स्टॉप लॉस 141 का रखना है और अगर इसमें सेलिंग आएगा तो 140.5 पे इसको सेलिंग करना है। टारगेट रहेगा 139 और सेकंड टारगेट रहेगा 138 और इसमें स्टॉप लॉस रहेगा 142। तो गाइस आप इसमें 55 जनवरी को ट्रेड कर सकते हैं। ऐसा ही फ्री स्टॉक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको डेली का फ्री स्टॉक मिलता रहेगा।